A very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। Please subscribe to the channel अगर आपको बेसिक से इंग्लिश की प्रिपरेशन करनी है बैंक्स, एसएससी और यूपीएससी के लिए। आज सुबह का सेकंड Editorial पढ़ने वाले हैं। आई थिंक ये फर्स्ट वाला ही है। फॉर अ Full Repeal इसका टाइटल है। बहुत ही प्यारा लिखा हुआ आर्टिकल है AFSPA पे, arm forces special powers act के ऊपर। आज का मैं आपको क्विज दिखा दूं। अपनी क्लास में आप आधा घंटा इन्वेस्ट करें और उसके बाद ग्रामर के, वोकेबलरी के, कॉम्प्रिहेंशन के इन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। फुल ऑन एक आपकी एक्सरसाइज बन जानी चाहिए ये वाली क्लास, है ना। क्लास के लास्ट में इन क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर्स करवाऊंगा, सॉल्यूशंस दूंगा। चलिए अभी शुरू करते हैं। एक ट्राई इसको आप अभी दे सकते हैं। आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है फॉर Full Repeal. देखिए फुल रिपील मतलब पूरी तरीके से कैंसलेशन। रिपील का मतलब ही होता है किसी चीज़ को कैंसिल करना। जैसे सरकार ने धारा 370 को हटा दिया तो धारा 370 को कश्मीर से रिपील किया। आगे बात समझ में? कह रहा है पूरे तरीके से कैंसिल करवाने के लिए for a full repeal. Repeal word आप समझ गए, कैंसिलेशन, एब्रोगेशन या निगेशन, किसी चीज़ का हटाया जाना, रिमूवल। अब देखो रिपील वर्ड की एक सिनोनिम फ्रेजल वर्ब होती है रोल बैक, ठीक है। रोल बैक, बैक मतलब वापस ले लेना, किसी चीज़ को कैंसिल कर देना। मैं चाहता हूँ रोल बैक तो आप जान गए हो, रोल आउट और रोल ओवर ये फ्रेजल वर्ब्स जो बार बार आप देखते हो इनके मीनिंग्स भी जानने की कोशिश करो। एक बार खुद से पूछ लो, फिर मैं करवा देता हूँ। चलो देखो, रोल आउट का मतलब होता है रोल बैक का बिल्कुल उल्टा, लॉन्च करना, और रोल ओवर का मतलब होता है कंटिन्यू करना, जारी करना। मान लीजिए सरकार ने कोई स्कीम लेकर के आई सरकार, तो सरकार ने उस स्कीम को रोल आउट किया, लॉन्च किया। मान लीजिए उस स्कीम को सरकार ने अगले साल भी कंटिन्यू किया है तो सरकार उस स्कीम को रोल ओवर कर रही है। और मान लीजिए उस स्कीम को सरकार वापस ले रही है, कैंसिल कर रही है, रिपील कर रही है, तो सरकार ने उसको रोल बैक किया। इस तरीके से ये तीनों फ्रेजल वर्ब्स बनी है, दिमाग में इनको एक साथ में आपको बिठाना है, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं। इसके टाइटल पैराग्राफ पे क्या कहना चाह रहा है, जरूर से एक लाइक और एक शेयर दें सेशन को। कहता है relaxation of AFSPA is welcome but the demand for full repeal should be considered. कह रहा है जो रिलैक्सेशन आया है, जो थोड़ी सी नरमी आई है, और किसमें, इस एक्ट में, AFSPA में, कह रहा है इसका हम सभी स्वागत करते हैं, इज वेलकम. कह रहा है लेकिन जो डिमांड है हमारी, जो मांग है पूरी तरीके से इसके कैंसिलेशन की, रिपील की, इसको भी माना जाना चाहिए, शुड बी कंसीडर्ड, इसके ऊपर भी विचार होना चाहिए। तो AFSPA में सरकार ने कुछ नरमी लाई है, ये सब के सब लोग इसका स्वागत कर रहे हैं, लेकिन सबकी डिमांड ये है कि इस एक्ट को पूरे तरीके से हटाया जाए।
आगे बात समझ में? रिलैक्सेशन की वर्ब है इज, डिमांड की वर्ब है शुड बी कंसीडर्ड। अब एक काम करेंगे, इस आर्टिकल की सारी वोकैब पे नज़र डालते हैं ताकि इसको अपने स्मूथली पढ़ते जाएं। देखिए, आप में से जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स हैं, एक साल से, दो साल से, तीन साल से या चार साल से भी प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन गाइडेंस नहीं मिलने की वजह से, सही रास्ता पता ना होने की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, या फिर आपने अभी भी तैयारी शुरू की है और आप चाहते हो फर्स्ट अटेम्प्ट में किसी अच्छे टीचर की गाइडेंस में अपने एग्जाम को क्रैक करूं, आप फायदा ले सकते हैं अनअकैडमी के क्वालिटी कोर्सेज का। इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में जाएं, यहाँ पे मिलेंगे आपको लिंक्स, अपने एग्जाम को चूज करें। फॉर एग्जाम्पल आप चूज करते हैं एसएससी को, यहाँ से आप अवेल कर पाएंगे अनअकैडमी का एसएससी का आइकॉनिक कोर्स। एसएससी के सभी non technical exam, CGL, CHSL, MTS, इनके सभी सब्जेक्ट्स का पूरा प्रीलिम्स और मेंस का कोर्स इस बैच में कवर होगा। प्रायोरिटी डाउट सॉल्विंग मिलेगी, टीचर से पर्सनल कनेक्शन होगा ताकि आपको लाइव क्लासेस में अपनी कमियां पता लगे और आप उनको इंप्रूव कर सकें। क्लिक ऑन आइकॉनिक और यहाँ से आप अवेल कर पाएंगे कोर्स को अलग अलग वैलिडिटी के साथ। अगर टाइम है आपके पास तो बारह महीने या चौबीस महीने का कोर्स यूज़ करें। प्राइसेस ऑलरेडी अफोर्डेबल है, लेकिन इस पर भी एडिशनल डिस्काउंट है अगर आप यूज़ करते हैं कोड वाई टी टेन। मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ। जैसे ही अप्लाई करोगे आप चौबीस महीने के कोर्स की प्रिपरेशन कर सकते हो सिर्फ तीन सौ पचहत्तर रुपये पर मंथ की कॉस्ट पे। Use the code Y T ten and prepare well. अच्छे से मेहनत करें किसी भी एग्जाम के लिए ऑन अनअकैडमी। चलिए फटाफट से एक चीज़ को डिस्कस करेंगे। एक क्वेश्चन है जो मेरे पास रोज़ आता है कमेंट सेक्शन में, सर मेरी इंग्लिश बहुत ख़राब है, बिल्कुल बेसिक लेवल से शुरू कर रहा हूँ, हिंदू मेरे समझ में नहीं आता है, तो कहाँ से शुरुआत करूँ? तो शुरुआत करनी है आपको दो चीज़ों से। रोज़ क्लासेस में रेगुलर रहें और जब भी आप पढ़ रहे हो आर्टिकल को, सब्जेक्ट और वर्ब को खास ध्यान दें। सब्जेक्ट है ग्रीन कलर में, यहाँ पे होम मिनिस्ट्री, वर्ब है इसकी हैज़ डिसाइडेड। यहाँ पे सब्जेक्ट है A F S P A, verb है वॉज रिमूव्ड। एक्टिव पे में है, पैसिव में है, इन चीज़ों पे आपको बेसिक जो है ध्यान देना है आर्टिकल को पढ़ते हुए। दूसरा काम, अगर आपको एक्टिव पैसिव भी नहीं पता, सब्जेक्ट वर्ब भी नहीं पता, तो आपको अपना बेसिक्स पहले पूरा करना है होम पेज पे रखी हुई इस प्लेलिस्ट से, complete English grammar for all competitive exams. इसमें आपका पूरा कोर्स आ गया है एसएससी बैंक्स का बेसिक्स, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, लाखों लोग देख चुके हैं। आज से ही शुरू करो, दस से बारह दिन में इस प्लेलिस्ट को पूरा करो। उसके बाद जब आर्टिकल पढ़ोगे फिर आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी कि सर मुझे समझ में नहीं आता है क्या लिखा हुआ है। चलिए अब एक क्वेश्चन है यहाँ पे फटाफट से, कॉन्सेप्ट है, इसको कर लेते हैं। डिमांड के बाद में फोर लगा हुआ है, डिमांड के बाद में फोर लगा हुआ है, क्या ये फोर यहाँ पे सही है या इसको हटाना चाहिए? चलो कॉन्सेप्ट समझें फटाफट से। देखो डिमांड है ना, डिमांड, ये वर्ड डिमांड एक वर्ब भी है और ये वर्ड एक नाउन भी है। वर्ब फॉर्म में इसकी खासियत ये है कि ये अपने बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं लेता, लेकिन नाउन फॉर्म में इसकी खासियत ये है कि ये अपने बाद में फॉर नाम का प्रेपोजिशन लेता है। अब देखो वर्ड देख के तो आपको समझ में आएगा नहीं ये डिमांड वर्ब है या नाउन है, आपको सेंटेंस को ब्रेक करना पड़ेगा और ब्रेक करके आप जानोगे डिमांड वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है। अगर ये वर्ब होगी तो मैं इसके बाद का प्रेपोजिशन निकाल दूंगा और अगर ये नाउन होगा तो फॉर इसके बाद में रखूंगा। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है, the opposition demands for the resignation of the PM. Opposition demand करती है पीएम के रेजिग्नेशन को। सेकंड सेंटेंस भी वही है, the opposition made demands for the resignation of the PM. Opposition ने मेक किया डिमांड्स को पीएम के रेजिग्नेशन की।
दोनों सेंटेंसेस का मीनिंग सेम है, लेकिन फर्स्ट सेंटेंस में डिमांड मेन वर्ब का काम कर रही है, ऑपोजिशन सब्जेक्ट मेन वर्ब है डिमांड्स, इसलिए इसके बाद में फॉर नहीं आएगा। लेकिन सेकंड सेंटेंस में सब्जेक्ट है ऑपोजिशन, मेन वर्ब है मेड, डिमांड तो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है यानी कि एक नाउन है, वर्ब का ऑब्जेक्ट यानी कि नाउन। नाउन के केस में इसके बाद फॉर आएगा, लाजमी है, लगाना है। इसी तरीके से ऑर्डर नाम की वर्ब है, अगर ये वर्ब होगी तो इसके बाद में नो प्रेपोजिशन, अगर ये नाउन होगा तो इसके बाद में फॉर। तो दे प्लेस या they order for their dinner from this restaurant, वो अपना खाना डिनर इस रेस्टोरेंट से ऑर्डर करते हैं। दे यहाँ पे सब्जेक्ट है, ऑर्डर मेन वर्ब है, फॉर प्रेपोजिशन है, गलत है। मेन वर्ब ऑर्डर के बाद में कोई प्रेपोजिशन आ ही नहीं सकती, तो क्या करें, निकाल दो इसको। लेकिन सेकंड सेंटेंस में they place their order for their dinner from this restaurant, place यहाँ पे मेन वर्ब है, ऑर्डर मेन वर्ब नहीं है। अब ऑर्डर जो है एक नाउन बन चुका है, वर्ब का ऑब्जेक्ट है। इस केस में यहाँ पे फॉर आएगा, इसको आप नहीं हटा सकते। आगे बात समझ में? तो सेंटेंस को ब्रेक करना है और चेक करना है डिमांड और ऑर्डर ये वर्ब कैसे काम कर रही है। अब ऐसे डिमांड और ऑर्डर की तरह मैं आपको बाकी के पेयर्स भी दिखा देता हूँ जो इसी तरीके से काम करेंगे। इन्वेस्टिगेट वर्ब है, इसके बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं, लेकिन इन्वेस्टिगेशन नाउन है, इसके बाद में इनटू आएगा। हीड वर्ब है, नो प्रेपोजिशन, लेकिन हीड एक नाउन हो तो इसके बाद में टू आएगा। Order, demand, attack, thank, control, access, emphasize, stress, impact, target. देख लेना लेफ्ट साइड में अगर ये वर्ब्स हैं तो नो प्रेपोजिशन, राइट साइड में इनके बाद में अगर ये नाउन है तो ये प्रेपोजिशन फिक्स्ड है। चलिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत बार कर चुके हैं, बेसिक्स में अच्छे से हो चुका है। आ जाओ फटाफट से अब अपनी वोकैब पे। आ, हम्म, ये वोकैब शीट है हमारी, टेलीग्राम ग्रुप से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक रखा है। आ, आज के हमारे पास वर्ड्स हैं स्ट्राइडेंट, एम्बिट, स्टेडफास्ट, तीनों पुराने वर्ड्स हैं। सरकमस्क्राइब ये भी पुराना वर्ड है और नया वर्ड है पीस मील, है ना, पीस मील। सभी वर्ड्स को देखेंगे एक एक करके। देखिए स्ट्राइडेंट का मतलब होता है बहुत ही कर्कश, बहुत ही कानों को, मतलब कानों में दर्द कर दे, इतना ज़्यादा लाउड हो, इतना ज़्यादा अनप्लेजेंट हो, हार्श हो कोई चीज़ ईयर्स पे, तो वो कहलाती है स्ट्राइडेंट। जैसे बाजार में एकदम शोर होता है ना, शोरगुल, किसी इस ऐसे टाइप का जो आपका सर बना दे जिसमें, है ना, सर, सर चकरा जाए आपका, ऐसा शोरगुल स्ट्राइडेंट शोरगुल कहलाता है, है ना। The government has faced strident criticism over the free three farm bills. Government ने फेस किया है बहुत ज़्यादा कर्कश, बहुत ज़्यादा अनप्लेजेंट, बहुत ज़्यादा लाउड क्रिटिसिज्म तीन फार्म बिल्स के कृषि कानूनों के ऊपर। आगे बात समझ में, क्लैमरस, कैकोफोनस और वॉसिफेरस तीनों ही इसके सिनोनिम्स हैं। अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं, बहुत बार हो चुके हैं अपने आर्टिकल्स में। आज आप इसका सिनोनिम वॉसिफेरस देखने वाले हो। ऐसी चीज जो आपके कानों में चुभे, बहुत तेज हो शोर में, उसको कहेंगे वॉसिफेरस।
नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास एम्बिट। एम्बिट का मतलब होता है दायरा, यानी कि scope. Law making powers on police and agriculture fall under the ambit of states of India. कानून बनाने की ताकतें पुलिस पे और कृषि पे फॉल करती हैं, एम्बिट में रहती हैं, वो दायरे में हमारे राज्यों में, स्टेट, स्टेट्स ऑफ इंडिया के, यानी कि राज्यों के, भारत देश के। तो राज्यों के पास जो पावर्स हैं उनमें आती है पावर्स एग्रीकल्चर और पुलिस पे कानून बनाने की। राज्य सूची के ये दोनों के दोनों जो है, अ, लॉ मेकिंग जो है एरियाज हैं। आगे बात समझ में? एम्बिट का मतलब दायरा, इसको purview, orbit, jurisdiction, remit, sphere और रैम भी बोलते हैं। परव्यू इसका सिनोनिम है, जिसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे, किसी भी चीज़ का दायरा है ना। स्टेडफास्ट इसका मतलब होता है जिद्दी, स्टबन, लॉयल, फर्म। कहीं पे अटक जाओ आप किसी मामले में, किसी चीज़ से, किसी इंसान से, किसी आइडियोलॉजी से, तो आप जिद्दी या स्टेडफास्ट हो जाओगे, स्टबन हो जाओगे, बहुत ढीठ हो जाओगे। The accused killer remained steadfast in his belief that he had done the right thing to kill a criminal. जो अक्यूज्ड किलर था, जो आरोपी किलर था, हत्यारा था, वो अपने इस बिलीफ में जिद्दी बना रहा, ढीठ बना रहा कि उसने बिल्कुल सही काम किया था इस क्रिमिनल को मार करके। आई बात समझ में? कह रहा है मैंने मारा है लेकिन मैंने बिल्कुल सही काम किया, मैंने एक ऐसे आदमी को मारा जो कि खुद क्रिमिनल है। तो वो अपने इस बिलीफ में स्टेडफास्ट था, ढीठ था, अड़ा हुआ था। स्टेडफास्ट नाम का वर्ड आज आप आर्टिकल में देखेंगे, इसको अनयील्डिंग, अनफ्लिंचिंग या स्टॉन्च भी बोलते हैं। अगला वर्ड है हमारे पास सरकमस्क्राइब, अच्छे से करवाया हुआ है आपको। इसका मतलब होता है चारों तरफ से घेर लेना किसी को। सरकम मतलब चारों तरफ से, स्क्राइब का मतलब है लिखना। मान लो ये चीज़ है, ये बॉक्स है, इसको मैंने ऐसे करके एक पेन से ना एक घेरा बना दिया इसके चारों तरफ पेन से। तो ये घेरा बनाने का काम जो है, गोला बनाने का, इसको बोलते हैं स्क्राइब, कुछ भी चीज़ लिखने को। सरकम मतलब चारों तरफ। तो जैसे ही मैं इसके चारों तरफ एक घेरा बनाऊंगा, गोला बनाऊंगा, मैं इसको लिमिट्स में बांध दूंगा, इसको कन्फाइन कर दूंगा। सरकमस्क्राइब वर्ब का मतलब यही होता है किसी को सीमाओं में बांध देना, है ना। उसके चारों तरफ एक गोला बना देना मतलब उसको सीमाओं में, लिमिट्स में बांध देना। The new law may circumscribe the freedom of speech for media. नया कानून सीमाओं में बांध सकता है, कन्फाइन कर सकता है फ्रीडम ऑफ स्पीच को, अभिव्यक्ति के अधिकार को, और किसके, हमारी मीडिया के। सरकमस्क्राइब नाम का वर्ड आज आप आर्टिकल में देखेंगे, किसी को सीमाओं में बांधना। लास्ट वर्ड है हमारे पास पीस मील। देखिए एक मील है आपके पास, बहुत बड़ी मील मतलब खाना, खाने की प्लेट, और उसमें एक पीस बाय पीस आप कुछ खा रहे हो। पहले आपने कुछ लड्डू उठाया, फिर कुछ मीठा उठाया, फिर आपने दाल में रोटी लगाई, किया ना कुछ, तो पीस बाय पीस अपनी मील को खा रहे हो। तो पीस मील वर्ड वहीं से बना है। पीस मील वर्ड का मतलब होता है दो। पहला तो स्टेप बाय स्टेप, आप थोड़ा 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 करके अपना मील खाते हो पीस बाय पीस, है ना, स्टेप बाय स्टेप मैनर में। दूसरा, जो पीस बाय पीस आप अपनी मील को खा रहे हो ना, तो ये पार्शियल और ग्रेजुअल काम है अपने खाने को खाने का। जैसे आपने एक टुकड़ा खाया ना, तो आपने अपना खाना तो खाया लेकिन पार्शली खाया है।
ग्रेजुअली आप अपना पूरा खाना खाओगे, पूरी मील को पूरा करोगे। पीस मील मतलब मील के छोटे छोटे हिस्से। तो कोई भी काम जब स्टेप बाय स्टेप होगा, ये वर्ड यूज होगा एडवर्ब या एडजेक्टिव फॉर्म में यूज करके मैं आपको दिखा देता हूँ। Doctors have observed piecemeal improvement in the patient. Doctors ने ऑब्जर्व किया है पार्शियल इंप्रूवमेंट को पेशेंट के अंदर। थोड़ी इंप्रूवमेंट आई है, धीरे धीरे और आएगी, पीस मील इंप्रूवमेंट आई है, है ना। अभी थोड़ा सा होश आया, फिर चलेगा, फिर बात करेगा, इस तरीके से पीस मील इंप्रूवमेंट आ रही है। वैसे ही the reforms are being implemented in a piecemeal fashion. Reforms को इंप्लीमेंट किया जा रहा है एक piecemeal step by step fashion में, तरीके में, पहले थोड़ा फिर थोड़ा फिर थोड़ा, है ना, स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए पांच वर्ड्स हैं, डिटेल में आपको करवा दिए हैं। क्लासेस में रेगुलर रहोगे तो वोकैब की समस्या यहाँ से आपकी दूर हो जाएगी। चलिए एक समरी आपको दे रहे हैं, किस बारे में लिखा हो आपको पता लगे। देखिए नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में आप जानते हो इंडिया के बहुत सारे मिलिटेंट ग्रुप्स हैं। इन मिलिटेंट ग्रुप्स पे, इन आतंकवादी ग्रुप्स पे लगाम लगाने के लिए भारत सरकार ने एक एक्ट लगाया था, armed forces special powers act, A F S P A. इस एक्ट में क्या होता है, हमारी आर्म्ड फोर्सेज जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में है उनके पास बहुत सारे अधिकार होते हैं, वो किसी भी दंगाई को पकड़ सकती है, कोई भी आदमी जो पीस को वायलेट कर रहा है उसको गोली मार सकती है। लेकिन इस एक्ट की बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सीज भी हैं, कभी-कभी इस एक्ट का गलत इस्तेमाल होता है, सिविलियंस पे भी फायरिंग हो जाती है। तो इस कॉन्ट्रोवर्शियल एक्ट पे हमारी बहुत सारी डिमांड्स आ रही है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से कि इस एक्ट को ऑल टुगेदर यहाँ से हटा दिया जाए। अब इन्हीं डिमांड्स के रिस्पॉन्स में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस एक्ट को डाइल्यूट कर दिया है, कमज़ोर बना दिया है। कई सारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, कई डिस्ट्रिक्ट्स में अब ये एक्ट लागू नहीं रहेगा। हमारा आर्टिकल कह रहा है it is a welcome move, हम सभी लोग इस, इसका स्वागत करते हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है कि सेंटर, भारत सरकार पूरे तरीके से फिर से विचार करे क्या इस एक्ट को लगाने की ज़रूरत है भी या नहीं। अगर ज़रूरत नहीं है तो Full Repeal पे भी कंसिडरेशन होना चाहिए, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लोगों की डिमांड है। आई बात समझ में? आज की दो तरह की टोन्स हैं, पहला तो वेलकमिंग, वेलकम कर रहा है सरकार के मूव को, दूसरा सजेस्टिंग, सरकार को सजेस्ट कर रहा है कि ऐसा भी आपको कर लेना चाहिए। चलिए शुरू करें आर्टिकल को। कह रहा है in what is clearly a nod to the vociferous demand for the repeal of the unpopular Armed Forces Special Powers Act या AFSPA from several states in the Northeast, especially after 13 civilians were killed in Mon district in Nagaland in December last year. The Union Home Ministry has decided to considerably reduce the number of disturbed areas under the Act in 3 states. सबसे पहले बैकग्राउंड देके बता रहा है हुआ क्या है। कह रहा है एक ऐसी चीज में इन what, ये इन what structure है, इसको मैं अभी आपको डिटेल में करवाऊंगा, ठीक है। अभी सेंटेंस को समझ लो। कह रहा है एक ऐसी चीज में, एक ऐसी घटना में, इन what, कैसी घटना भाई, जो कि इज है क्लियरली साफ साफ एक नोड, एक अग्रीमेंट, एक हामी, और किसके सामने भाई, हामी है कानों को चकरा देने वाली बहुत ही लाउड डिमांड के सामने, कैकोफोनस डिमांड के सामने। और डिमांड किसके लिए, रिपील के लिए, कैंसलेशन के लिए, रोल बैक के लिए, इस बहुत ही बदनाम अनपॉपुलर एक्ट के लिए। एक्ट का नाम है A F S P A arm forces special power act. और कहाँ से रिपील कहाँ से होगा? ये रिपील होगा सेवरल स्टेट से, कई राज्यों से, हमारे नॉर्थ ईस्ट में, सेवन सिस्टर स्टेट्स में। कह रहा है एक ऐसी घटना में जो कि साफ साफ तौर पे एक हामी है, एक नोड है, एक अग्रीमेंट है, जो अग्रीमेंट है इस डिमांड के सामने, और डिमांड है बड़ी कानों को चकरा देने वाली, बहुत ही लाउड, कि इस एक्ट को नॉर्थ ईस्ट से हटाया जाए। कह रहा है इस नोड में हुआ क्या, इस हामी में हुआ क्या? कह रहे ये डिमांड खास करके आई है स्पेशली आफ्टर बाद में जब तेरह सिविलियंस को मार दिया गया पैसिव वॉइस में, वर किल्ड मॉन डिस्ट्रिक्ट में नागालैंड के पिछले साल दिसंबर को। कह रहा है इस, इस तरह की एक नोड में हमारे गृह मंत्रालय ने ना, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने डिसाइड किया है इस चीज़ को, मतलब डिसीजन लिया है कि वो कंसीडरेबली रिड्यूस करेंगे, वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा कमी लेकर के आएंगे उस आंकड़े में, उस नंबर में जो है डिस्टर्ब्ड एरियाज़ का इस एक्ट के अंडर में तीन स्टेट्स के अंदर। आई बात समझ में? तो ये एक्ट लगा हुआ है बहुत सारी स्टेट्स में। अब बहुत सारी स्टेट्स में से तीन स्टेट में होम मिनिस्ट्री इस एक्ट को डाइल्यूट कर रही है, डिस्टर्ब्ड एरियाज जहां पे ये एक्ट लगता है उन एरियाज की लिस्ट में कटौती कर रही है, बहुत सारे एरियाज को डिस्टर्ब्ड एरियाज की लिस्ट से निकाल रही है। और ये कब हुआ है? जब बहुत सारी डिमांड्स आई थी कि इस एक्ट को हटाया जाए, और ख़ास करके तब जब इस एक्ट के दुरुपयोग से तेरह सिविलियंस को आर्मी वालों ने पिछले साल गलती में, गलती से गोली मार दी। अब इस सेंटेंस की स्ट्रक्चर को देखेंगे। व्हाट की वर्ब है इस, सिविलियंस की वर्ब है were killed in passive voice, home ministry इसकी वर्ब है हैज डिसाइडेड। सरकार का एक्ट है, सरकारी एक्ट है तो प्रॉपर नाउन है, ए बड़ा, एफ बड़ा, एस बड़ा, पी बड़ा, एक्ट बड़ा, और आगे लगा हुआ है द। सरकारी कानून है ना तो द लगा हुआ आगे, और पूरा कानून जो है प्रॉपर नाउन में है। सरकारी मिनिस्ट्री है तो यू बड़ा, एच बड़ा, एम बड़ा और आगे लगा हुआ द। याद रखें सरकारी संस्थाओं के आगे द लगेगा और उनको प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट आपको करना है। नोड का मतलब होता है हामी, अग्रीमेंट, एक्सेप्टेंस, परमिशन। आपने मुझसे पूछा ऐसा कर लूँ, मैंने नोट किया, नोट मतलब अपने हेड को थोड़ा सा हिलाया कि हाँ भाई कर लो ऐसा, तो उस हेड को हिलाने के मूव को बोलते हैं नोट करना। वॉसिफेरस, कैकोफोनस, स्ट्राइडेंट है ना, क्लैमरस, बहुत ही ज़्यादा लाउड होता है, वो कहलाता है वॉसिफेरस। अब इस स्ट्रक्चर को देखेंगे इन what ये होता क्या है, बहुत आसान है, इसको दिमाग में ऐसे बिठा लो, एक इस तरह के वाक्य में, इस तरह की घटना में या इस तरह की चीज़ में। इन what का मतलब क्या होता है? एक इस तरह के वाक्य में, इस तरह की घटना में या इस तरह की चीज़ में। अब देखो इसको यूज़ करके दिखाता हूँ practically. No one has the right to interfere in what is my private matter. किसी के पास भी अधिकार नहीं है, राइट नहीं है, हक नहीं है दखल अंदाजी करने का। अब देखो किसमें, एक ऐसी चीज़ में जो है मेरा प्राइवेट मैटर। आ रही है बात समझ में? ये सेंटेंस स्ट्रक्चर ऐसे ही बनती है, इन what का मतलब ऐसा ही होता है, है ना। किसी के पास भी अधिकार नहीं है इंटरफेयर करने का। अच्छा किसमें भाई? एक ऐसी चीज़ में, एक ऐसे मामले में, एक ऐसे वाक्य में जो है मेरा प्राइवेट मैटर। इन what में से व्हाट को निकाल भी सकते हो, है ना, और इसको निकाल भी सकते हो, आपका सेंटेंस वैसे भी बन जाएगा, इसके बिना भी बन सकता है, इन माय प्राइवेट मैटर।
अब एक दो सेंटेंस और करवाता हूँ, फिर स्ट्रक्चर आपके दिमाग में बैठेगी। In what seemed a foreign language the stranger asked for my help. एक ऐसी चीज़ में जो सु-, सुनाई देती थी या दिखाई देती थी एक विदेशी भाषा, एक ऐसी भाषा में, एक ऐसी चीज़ में जो दिखाई देती थी विदेशी, विदेशी भाषा, स्ट्रेंजर ने मुझसे मदद मांगी। आ रही है बात समझ में? अगेन व्हाट सीम्ड को आप निकाल भी सकते हो, in a foreign language the stranger asked for my help, ऐसा भी लिख सकते हो। इससे आप थोड़ा सा ड्रामेटिक लुक देते हो। एक ऐसी चीज़ में जो एक फॉरेन भाषा दिखाई देती थी या सुनाई देती थी, ऐसी एक चीज़ में फॉरेन, फॉरेनर ने मुझसे हेल्प मांगी है ना, थोड़ा आर्टिस्टिक लुक देते हो आप अपनी राइटिंग को। वैसे ही in what was a moment of anger the protesters burn several vehicles. एक ऐसी मोमेंट में, एक ऐसी चीज़ में जो एक मोमेंट ऑफ एंगर थी, जो एक गुस्से का मोमेंट था, प्रोटेस्टर्स ने जला दिया कई सारे व्हीकल्स को, कई सारे वाहनों को। अगेन व्हाट वाज को निकाल दो, in a moment of anger the protesters burned burn several vehicles. तो सर याद रखें इन व्हाट ऐसे ही चलता है, यहां से भी कर सकते हो ऐसा ही, व्हाट इसको निकाल दो। In clearly a nod to vociferous demand centre has decided to considerably reduce. समझ में आ गई स्ट्रक्चर? चलो आगे बढ़ते हैं। जब तक ये चीज़ें दिमाग में नहीं बैठेंगी आप रीडिंग से कंफर्टेबल नहीं होंगे, इसलिए कितना भी टाइम लगे मेरी इच्छा होती है कि जैसे मेरे दिमाग में अंडरस्टैंडिंग है आपके भी आए, है ना। कह रहा the order from April first is applicable, applicable for six months. कह रहा है जो नया ऑर्डर आया है गवर्नमेंट का, जो अप्रैल फर्स्ट से आया है, कह रहा है ये एप्लीकेबल है छः महीनों के लिए, यानी अप्रैल से कब तक हो गए, अगस्त तक, अप्रैल से अगस्त तक ये ऑर्डर जो है जारी रहेगा। ऑर्डर की वर्ब है इस। कह रहा है in Nagaland while AFSPA was removed from the jurisdiction of 15 police stations in 7 districts, it remains in place in 57 police stations in 13 districts. अब देखो तीन स्टेट से सरकार ने इस एक्ट को जो है हटाया है, है ना, हटाया नहीं है मतलब थोड़ा सा डाइल्यूट किया है। अब उन तीन स्टेट्स के बारे में एक एक करके आपको बताएगा। कह रहा है पहली स्टेट यानी कि नागालैंड, नागालैंड में जहां AFSPA को रिमूव कर दिया गया था ज्यूरिसडिक्शन से, दायरे से, परव्यू से, स्कोप से, और किसके, पंद्रह पुलिस स्टेशन के, और कहाँ पे, सात डिस्ट्रिक्ट्स में, सात जिलों में। कह रहे वहीं पे ये बना हुआ है इन प्लेस, अभी भी अपनी जगह पे है, इन प्लेस है सत्तावन पुलिस स्टेशन में तेरह डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। तो नागालैंड में ये हुआ है, नागालैंड में भाई सत्तावन में तो बना हुआ है तेरह डिस्ट्रिक्ट के अंदर, सात में से पंद्रह में से पुलिस स्टेशन में से इस एक्ट को हटा दिया गया है। AFSPA की वर्ब है वॉज रिमूव्ड, रिमेन्स की वर्ब है, सॉरी it की वर्ब है रिमेन्स, इट आया है इस एक्ट के लिए। रिमेन इन प्लेस मतलब अपनी जगह पे बने रहना, कायम रहना। ज्यूरिसडिक्शन, परव्यू, दायरा, स्कोप, स्फीयर, एम्बिट, याद है ना, किसी भी चीज़ का दायरा कहलाता है ज्यूरिसडिक्शन। वैसे तो ये एक्ट है, इसके आगे द आना चाहिए, लेकिन अब ये शॉर्ट फॉर्म यूज़ कर रहा है और बिना द के यूज़ करता जाएगा। टेक्निकली सरकारी एक्ट है तो इसके आगे द हर बार लगना चाहिए, है ना, टेक्निकली।
चलो, कह रहा था relaxation has been most substantial in Assam where it has been removed entirely from 23 districts and partially from 1, thus limiting its operation fully to 9 districts. अब देखो दूसरे स्टेट की बात करेगा, कह रहा है रिलैक्सेशन जो है ना, ये जो छूट आई है, जो ये जो नरमी आई है इस एक्ट में, वो रही है सबसे ज़्यादा सब्सटेंशियल, सबसे ज़्यादा कंसीडरेबल। और कहाँ पे? दूसरे वाले डिस्ट्रिक्ट यानी कि असम में। अच्छा, यहाँ पे हुआ क्या? कह रहा है जहाँ पे इसको रिमूव कर दिया गया पूरी तरीके से ते-, 23 जिलों में से, 23 डिस्ट्रिक्ट्स में से, और पार्शली रिमूव कर दिया गया है एक जिले में से। कह रहा है इस प्रकार से लिमिट करते हुए इसके ऑपरेशन को, इम्प्लीमेंटेशन को पूरी तरीके से ओनली 9 डिस्ट्रिक्ट्स तक। आ रही है बात समझ में? तो 23 में से निकाल दिया पूरा, एक में रख दिया थोड़ा सा, और 9 में पूरा का पूरा छोड़ दिया। इस तरीके से आसाम में सबसे ज़्यादा इस एक्ट को कमज़ोर बनाया गया है। तो पहला जिला नागालैंड, दूसरा जिला असम। रिलैक्सेशन की वर्ब है has been, present perfect tense, it की वर्ब है has been removed again passive voice में, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। पार्शली मतलब आंशिक तौर पे, पार्टली, है ना। लिमिटिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है। जब इस एक्ट को इस तरीके से हटाया गया था पार्शली और फुल्ली, तभी उसी तरीके से इस ये एक्ट जो है लिमिट भी, इसको लिमिट भी किया जा रहा था इसके ऑपरेशंस को। दो काम एक साथ हो रहे हो तो पहले काम को मेन वर्ब से बताओ, दूसरे काम को कॉमा लगा करके वर्ब की आईएनजी फॉर्म से बताओ, ठीक है ना। बेसिक ग्रामर में हो चुका है सब कुछ। अ, हम्म, सब्सटेंशियल नाम के वर्ड पे नज़र डालें, इसका मतलब होता है कंसीडरेबल, साइजेबल, ऐसी चीज़ जिसको नज़रअंदाज ना कर पाओ उसके साइज की वजह से, है ना। जैसे आपके पास कोई बहुत बड़ी समस्या है तो आपके पास एक कंसीडरेबल यानी सब्सटेंशियल प्रॉब्लम है जिसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो क्योंकि उसका साइज बहुत बड़ा है। ये वर्ड आप जानते हो अच्छे से, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ सब्सटेंटिव नाम का वर्ड। सब्सटेंशियल तो आप समझ ही गए, ये तो पता ही है आपको, जिसका साइज बहुत बड़ा हो। सब्सटेंटिव का क्या मीनिंग होता है, फटाफट अपने दिमाग से पूछो क्योंकि दोनों वर्ड्स एक जैसे ही हैं। चलो सब्सटेंटिव आपको बता देते हैं, मीनिंगफुल, मीनिंगफुल या थॉटफुल। इसको डेलिबरेट, डेलिबरेट या पेंसिव भी बोलते हैं। ये कोई नए वर्ड्स नहीं है, ये मत देखना सर आज आप कहाँ से करवा रहे हो वर्ड्स। क्लास में आप रेगुलर नहीं हो क्योंकि क्लासेस में ये वर्ड तो बहुत बार होते हैं, है ना। थोड़े दिन रेगुलर रहोगे तो ये सारे वर्ड्स आपके दिमाग में बैठ जाएँगे। अब आपको करवा रहा हूँ रिवीजन। सब्सटेंटिव का मतलब होता है मीनिंगफुल, सार्थक, या फिर थॉटफुल, बहुत सोचा समझा। जैसे आप बातचीत कर रहे हो किसी के साथ, थॉटफुल बातचीत है, सब्सटेंटिव बातचीत है, मीनिंगफुल बातचीत है। इस वर्ड का सब्सटेंशियल नाम के वर्ड से कोई भी कनेक्शन नहीं है। आगे बात समझ में, दोनों डिफरेंट वर्ड्स हैं। चलो आगे बढ़ते हैं।
कह रहे हैं इन मणिपुर, अब देखो तीसरे डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं in Manipur on the other hand only 15 police station areas in 6 districts have been excluded from the disturbed areas, disturbed area notification, and the act is still in force in 82 police stations in 16 districts, including several hit districts, whether or not they adjoin the international boundary. कह रहा है मणिपुर में दूसरे हाथ की तरफ, ऑन द अदर हैंड दूसरी तरफ मणिपुर में कॉन्ट्रास्ट बताएगा। कह रहा है महज 15 पुलिस स्टेशन एरिया जो हैं 6 डिस्ट्रिक्ट्स में, इनको एक्सक्लूड किया गया है, और कहाँ से? डिस्टर्ब्ड एरियाज के नोटिफिकेशन से। और ये जो एक्ट है A F S P A, ये अभी भी जारी है, इनफोर्स है 82 पुलिस स्टेशन में 16 जिलों के, जिसमें शामिल है बहुत सारे पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट्स, चाहे वो ज्वाइन करते हों, चाहे वो सटे हुए हों, एडजॉइन करते हों या ना करते हों इंटरनेशनल बाउंड्री को, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को। आई बात समझ में? तो मणिपुर में बहुत ही कम हुआ है। तो पुलिस स्टेशन एरियाज की वो है हैज have been excluded, act की वो है इज, देखो द एक्ट लिखा हुआ ना, द एक्ट है ना, सरकारी एक्ट है। इन फोर्स मतलब अंडर इम्प्लीमेंटेशन, दे की वो है एडजॉइन, दे आया है 16 जिलों के लिए। एडजॉइन का मतलब होता है सटे होना, बी एडजेसेंट टू, टू होना, टच करना, है ना, किसी चीज़ के साथ सटे रहना उसको बोलते हैं एडजॉइन करना। तो ये चाहे 15 डिस्ट्रिक्ट 16 डिस्ट्रिक्ट जो है, चाहे इंटरनेशनल बाउंड्री इनकी लगी हुई है या नहीं लगी हुई है, इनसे अभी भी एक्ट अभी भी यहाँ पे लगाया जा रहा है। आगे बढ़े तो अब 3 डिस्ट्रिक्ट ख्याल कर लेना, क्योंकि मैंने आपसे क्विज में क्वेश्चन पूछा है कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में एक्ट को रिमूव किया गया है ना, तो 3 डिस्ट्रिक्ट आपके हो गए। कह रहा है as things stand the government's decision to relax the application of the act in specific areas seems to stem from the reduction in violence and also administrative reasons rather than as a response to the burning question on whether the act is essential to security operations in these states which have experienced insurgencies of various degrees in the past. लंबा सेंटेंस है पर बहुत ही आसान है, स्टेप बाय स्टेप मैनर में पढ़ेंगे। कह रहा है जैसे चीज़ें आज खड़ी हैं, एज थिंग्स स्टैंड, जहाँ पे चीज़ें आज खड़ी हैं, हुआ क्या? कह रहा उस हिसाब से अगर देखा जाए ना तो सरकारी जो डिसीजन है रिलैक्स कर देने का, ढील ले आने का, इस एक्ट की एप्लीकेशन में, इस एक्ट की इन्फोर्समेंट में, इम्प्लीमेंटेशन में, और कहाँ कुछ खास एरियाज के अंदर। कह रहे जो डिसीजन है ना ये दिखाई देता है कि ये स्टेम फ्रॉम हुआ है, निकल करके आया है, और कहाँ से? इस रिडक्शन, रिडक्शन से, कमी से जो आई है हिंसक घटनाओं की, वायलेंस की, और साथ ही साथ ये निकल करके आया है प्रशासनिक कारणों से, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन से। तो अगर आज की स्थिति को देखें तो स्थिति यही बयान करती है कि सरकार का डिसीजन इस तरीके से आया है, सरकार ने देखा कि वायलेंस थोड़ी कम हो रही है और एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन भी थे सरकार के पास, कुछ प्रशासनिक कारण भी रहे होंगे। कह रहा बजाय किस चीज़ के, बजाय एक प्रतिक्रिया के तौर पे, एक रिस्पॉन्स के तौर पे जो है इस जलाने वाले क्वेश्चंस की, बर्निंग क्वेश्चंस की, बहुत ही अर्जेंट क्वेश्चन की, और वो क्वेश्चन है इस चीज़ पे हाँ या ना, क्या ये एक्ट इसेंशियल है, ज़रूरी है, और किसके लिए? सिक्योरिटी ऑपरेशंस के लिए इन स्टेट्स के अंदर। और ये कौन सी स्टेट्स हैं भाई? ये वो वाली स्टेट्स हैं विच जो अनुभव कर चुकी हैं, एक्सपीरियंस कर चुकी हैं इंसर्जेंसीज को, तरह तरह के विद्रोहों को। इंसर्जेंसी मतलब विद्रोह, और किस तरह के, कई डिग्रीज के, कई लेवल के पास्ट के अंदर, भूतकाल के अंदर। आगे बात समझ में? तो देखने में तो यही लगता है कि सरकार ने सिर्फ इसलिए किया क्योंकि वायलेंस कम हो गई है और सरकार के कुछ प्रशासनिक रीजन है, इसलिए एक्ट को हटाया है कई जगह से। बजाय सरकार का ये जो काम है ना, ये रिस्पॉन्स में नहीं आया। ये जो है सरकार का जो सारा जो हटाने का काम है, एक प्रतिक्रिया नहीं है इस सवाल के ऊपर। सवाल ये है कि इस एक्ट की क्या ज़रूरत है, क्या ये अभी भी ज़रूरी है सिक्योरिटी ऑपरेशंस के लिए इन स्टेट्स में, और ये वो स्टेट्स हैं जो बहुत सालों से अनुभव करती आ रही हैं बहुत सारे विद्रोहों को कई तरह के कई डिग्रीज के पास्ट के अंदर। चलिए, थिंग्स की वर्ब है स्टैंड, डिसीजन की वर्ब है सीम्स। स्टेम फ्रॉम करना मतलब निकल करके आना, इसको emanate from, emerge from, appear from, come out from भी बोलते हैं। सारे के सारे एक दूसरे के सिनोनिम है, बार बार इसीलिए करवा रहा हूँ ताकि दिमाग में बैठे। एमिनेट वर्ब को खास करके ध्यान देना है ना, कहीं से किसी चीज़ का बाहर निकल करके आना। एट की वर्ब है इज, विच की वर्ब है हैव एक्सपीरियंस्ड, विच का एंटीसीडेंट प्लूरल है स्टेट्स, इसलिए विच की वर्ब भी जो है प्लूरल है हैव एक्सपीरियंस्ड। इंसर्जेंसी मतलब विद्रोह, रिबेलियन, म्यूटिनी, अपराइजिंग, रिवोल्ट है ना, विद्रोह। डिग्री मतलब लेवल। चलिए, टेक्निकली सेंटेंस में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि ये जो डिसीजन है ना, ये स्टेम फ्रॉम नहीं हो सकता, ये seems to have stemmed from हो सकता है। स्टेम फ्रॉम होने का मतलब है डिसीजन निकल करके अभी आएगा। आपको करवा चुका हूँ ना मैं इन्फिनेटिव, सिंपल इन्फिनेटिव फ्यूचर को बताता है, परफेक्ट इन्फिनेटिव पास्ट को बताता है। डिसीजन तो ऑलरेडी आ चुका है, जब आ चुका है तो यहाँ पे सिंपल नहीं बल्कि आपको परफेक्ट इन्फिनेटिव यूज़ करना चाहिए। आज डिटेल में नहीं जाऊँगा मैं, जो लोग कर चुके हैं वो ऑलरेडी समझते होंगे। टू प्लस में है प्लस में वी थ्री यहाँ पे लगना चाहिए था। चलो, कह रहा while this piecemeal gesture would be welcomed by the residents in these areas in particular, the popular demand for the repeal of the act in full form, full in full form the three states remains unfulfilled. कह रहा है जहाँ पे ये छोटा सा जेस्चर है, जेस्चर मतलब मूव, पीस मील आप जानते हैं, स्टेप बाय स्टेप पार्शियल है ना, मील का एक छोटा सा हिस्सा। कह रहा है जहाँ पे छोटा सा जो मूव है इसको वेलकम किया जाएगा, स्वागत किया जाएगा पैसिव वॉइस में रेसिडेंट्स के द्वारा इन एरियाज के खास करके। तो पूरा देश तो स्वागत करेगा ही, इन इन एरियाज के खुद के जो निवासी हैं, जो रेसिडेंट्स हैं, वो भी इसका वेलकम करते हैं। कह रहा वहीं पे ये जो पॉपुलर डिमांड है ना, ये जो बहुत ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट डिमांड है, बहुत ज़्यादा जानी मानी डिमांड है, फेमस डिमांड है, और किसके लिए? एक्ट की रिपील के लिए पूरे तरीके से इन फुल, और कहाँ से? इन तीन स्टेट से। कह रहा है ये अभी भी अनफुलफिल्ड बनी हुई है, ये अभी भी पूरी नहीं हुई है, डिमांड अभी भी पूरी होना बाकी है। जेस्चर मतलब मूव, हरकत, इसकी वर्ब है वुड बी वेलकम्ड। डिमांड की वर्ब है रिमेन्स। डिमांड एक्चुअल में सब्जेक्ट है, यानी कि एक नाउन है। जब नाउन सब्जेक्ट और वर्ब का काम, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होता है, खास करके डिमांड, ऑर्डर ऐसा नाउन, तो अपने बाद में प्रेपोजिशन को लेता है। ऊपर कर चुके हैं ना कॉन्सेप्ट। चलो कह रहे despite the vociferous protest from security forces for the retention of the act, human right organizations, sections of civil society and committees, including the 5-member committee led by retired Supreme Court Judge BP Jeevan Reddy in 2005, have steadfastly called for its repeal. अब ये बता रहा है कि लोगों के अलावा डिमांड कहाँ कहाँ से आई है इस एक्ट को हटाने की। ये बताएगा कि बहुत सारी दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस ने भी डिमांड की है। कह रहा है बावजूद, डिस्पाइट बहुत ही ज़्यादा कानों को चकरा देने वाली प्रोटेस्ट के, वॉसीफेरस या लाउड प्रोटेस्ट के, और कहाँ से? सिक्योरिटी फोर्सेस से, सुरक्षा बलों से। और ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं? इस एक्ट को बनाए रखने के लिए, रिटेंशन के लिए। कह रहा बावजूद हमारे पुलिस वाले, हमारे फौजी जो हैं, बहुत वॉसीफेरस प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इस एक्ट को बनाए रखो, हमें इस एक्ट की ज़रूरत है। कह रहे इनके इस प्रोटेस्ट के बावजूद हुआ क्या? कह रहा बहुत सारी ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है ना, और बहुत सारे सेक्शन है जो सिविल सोसाइटी के, और बहुत सारी कमेटियां हैं जिसमें शामिल है एक 5 मेंबर की कमेटी जो लेड बाई थी, जिनकी अगुवाई में थे रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जग जज मिस्टर जीवन रेड्डी। 2005 में जो कमेटी बनी थी। कह रहे इन सब की जो ये सब के सब लोग जो है ना, इन्होंने स्टेडली कॉल फॉर किया है, इन्होंने लगातार स्टेडफास्टली डिमांड फॉर किया है, डिमांड किया है इसकी रिपील के लिए, इसके कैंसिलेशन के लिए। तो सुरक्षा बल तो यही कहते हैं कि एक्ट को बना रहने दो, हमारे पास पावर्स रहने दो, है ना, किसी को भी हम गोली मार सकें, किसी को भी अरेस्ट कर सकें, ताकि इस एरिया में हम पीस को कायम रख सकें। बावजूद उनकी डिमांड के इन सभी तरह की कमेटीज़ और ऑर्गेनाइजेशंस ने यही बोला है कि इसको आपको हटा ही लेना चाहिए, इस एक्ट का कोई भी काम नहीं है। ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन, सोसाइटी और कमिटीज़ की वो है have called for. Call for करना मतलब डिमांड करना, स्टेडफास्टली मतलब जिद्दी पने के साथ, स्टबनली, फॉर्मली। स्टेडफास्ट याद है ना आपको, ढीठ या जिद्दी। स्टेडफास्टली मतलब ढीठ और जिद्दी मैनर में, इनको ऐसा इनका जो है कहना है। रिटेंशन मतलब बनाए रखना, वोसीफेरस आप जानते हैं। डिस्पाइट का मतलब होता है बावजूद, इसको इन स्पाइट ऑफ भी बोलते हैं और नेवरदलेस भी बोलते हैं। बड़े आके डिस्पाइट के बाद कभी ऑफ मत लगाया ना, डिस्पाइट के बाद में कभी भी ऑफ मत लगा के आना, इन स्पाइट के बाद में ऑफ हमेशा आएगा। चलो आगे कह रहा है, the committee in particular had suggested that the act had created an impression that the people of northeastern states were being targeted for hostile treatment and that the UAPA Act, Unlawf-, Unlawful Activities Prevention Act, could instead be suitably amended to tackle terrorism.
अब ये जो कमेटी थी मिस्टर रेड्डी की 2005 वाली, कह रहा है इस कमेटी ने इन पर्टिकुलर खास करके ऐसा सजेस्ट किया था दैट वो ये कि ये एक्ट जो है क्रिएट कर चुका था एक इंप्रेशन को। और कैसा इंप्रेशन? दैट वो ये कि नॉर्थ ईस्ट के जो लोग होते हैं उनको टारगेट किया जा रहा है उनकी हॉस्टाइल ट्रीटमेंट के लिए। नॉर्थ ईस्टर्न लोग, लोग जो हैं वो भारत को प्यार नहीं करते हैं, भारत के लोगों से, भारत के सुरक्षा दलों से उनका कोई वास्ता नहीं है, इसीलिए इस एक्ट के जरिए उनको टारगेट किया जा रहा है। ऐसा इस एक्ट ने इंप्रेशन बना दिया है पूरे देश में, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या? दूसरी चीज़ ये कि जो यूएपीए नाम का जो एक्ट है बड़ा खतरनाक एक्ट है, कह रहा है इसको भी इंस्टेड है ना, बजाय इस एक्ट के, इसको भी इंस्टेड बजाय इसके सूटेबली अमेंड किया जा सकता है टेररिज्म को टैकल करने के लिए, टेररिज्म को समझ गए ना, उससे डील विद करने के लिए। तो ये इनका सजेशन था कि ये इस तरीके से इनको टारगेट किया जा रहा है, ऐसा एक इंप्रेशन जा रहा है। और दूसरा, अगर आपको सही काम करना है ना तो उस एक्ट को हटाओ और यूएपीए एक्ट का ही एक दूसरा फॉर्म यहाँ पे लगा दो, थोड़ा सा मॉडिफाई करके, ताकि ऐसे खतरनाक एक्ट से हमें जो नुकसान ना हो, AFSPA जैसे खतरनाक एक्ट से। इसमें क्या किसी को गोली भी लग जाती है AFSPA के अंदर। यूएपीए के अंदर कम से कम आप जेल में जाओगे, जेल में जाओगे तो कोर्ट के सामने, जज के सामने पेश होगे, जान तो कम से कम नहीं जाएगी ना। तो इसको मॉडिफाई करके यही लगा दो टेररिज्म को रोकने के लिए। कमेटी की वो है हैड सजेस्टेड, एक्ट की वो है हैड क्रिएटेड, पीपल की वो है were being targeted, passive voice में। हॉस्टाइल का मतलब होता है दुश्मनी भरा, यूएपीए सरकारी एक्ट है तो द लगा हुआ आगे। इसकी वो है could be amended, could be amended है ना, बीच में दो एडवर्ब्स आई हैं इंस्टेड और सूटेबली। टैकल का मतलब होता है किसी चीज़ से निपटना। चलो, टैकल नाम का वर्ड आप जानते हो, tackle with, deal with, grapple with, cope up with, contend with और पुट विद, सब एक दूसरे के सिनोनिम है, किसी से निपटने की बात करते हैं, लेकिन इनमें गलतियां हैं। फटाफट से गलतियां पकड़ो। सब एक दूसरे के सिनोनिम है, सब एक दूसरे को मतलब सबका एक ही मीनिंग है, किसी से निपटना, लेकिन गलती मैंने फिर भी इनमें जानबूझ के डाली है। चलो, पहली गलती, सबके साथ में विद आएगा लेकिन टैकल के साथ में विद नहीं आता, पहली गलती ये। दूसरी गलती क्या, कंटेंड सॉरी पुट, पुट के साथ में अप जरूर लगाना है, put up with, put with नहीं, पुट अप विद। और तीसरी गलती, कोप के साथ में, कोप के साथ में कभी भी अप नहीं आता, ठीक है ना। ऐसे चलेंगी ये सारी की सारी। टैकल के साथ में विद नहीं आएगा, पुट के साथ में अप आएगा, पुट अप विद, कॉप के साथ में अप कभी भी नहीं आता। बाकी इनका मीनिंग बिल्कुल सेम है सभी के सभी फ्रेजल वर्ब्स का। बढ़े आगे, चलो। कह रहा the Supreme Court appointed Justice N Santosh Hegde committee in 2013 which investigated encounter killings in Manipur, suggested that the act must be properly reviewed every 6 months to see if its implementation is necessary. But extension of the purview of the act have proceeded as routine affairs.
अब करें सुप्रीम कोर्ट की एक और कमेटी आई, सुप्रीम कोर्ट ने जिसको अपॉइंट किया, अपॉइंट किया, जिसका नाम था जस्टिस संतोष हेगड़े कमेटी। कब आई थी? 2013 में। कह रहा है इस सुप्रीम कोर्ट की जो एक कमेटी है ना, अपॉइंटेड कमेटी, इस कमेटी ने भी जिसने इन्वेस्टिगेट किया था एनकाउंटर किलिंग्स को, कहाँ पे? मणिपुर के अंदर। कह रहा है इस कमेटी ने भी सजेस्ट किया, इस कमेटी ने भी एक और बात कही, एक, एक जो है सजेशन दिया कि इस एक्ट को प्रॉपरली रिव्यू किया जाए, बार बार इस पर ख्याल किया जाए, पुनर्विचार किया जाए हर छः महीने से, ये देखने के लिए हाँ या ना इस एक्ट का इम्प्लीमेंटेशन जो एप्लीकेशन है नेसेसरी है या नहीं। कह रहे लेकिन जो एक्सटेंशन होता है इसके दायरे का, जो बढ़ाया जाता है इस एक्ट के परव्यू को, कह रहा है और किसका, इस एक्ट का, कह रहा है वो प्रोसीड करता आ रहा है, हैव प्रोसीडेड, वो आगे बढ़ता आ रहा है रूटीन अफेयर्स के तौर पे, रोज़मर्रा के काम के तौर पे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि इस कमेटी ने कि छः छः महीने से आपको रिव्यू करना है, सरकार रिव्यू भी करती है, लेकिन एक रूटीन अफेयर सा बन गया है, बस सरकार एक जो छोटी सी चिट्ठी लिखती है, एक नोटिंग करती है और उसमें लिख देती है हमने रिव्यू कर लिया है, एक्ट को भी, भी चलाना जरूरी है। तो रिव्यू हो नहीं रहा है, सिर्फ कागजी कार्रवाई हो रही है हर छः महीने से। कमेटी की वो है सजेस्टेड, विच की वो है इन्वेस्टिगेटेड, विच आया कमेटी के लिए, प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन कमेटी है ना, इसलिए विच जो है आपने यूज़ किया है। इन्वेस्टिगेट अगेन एक वर्ब है, इन्वेस्टिगेट वर्ब अपने बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं लेगी। आ रही बात समझ में? इन्वेस्टिगेशन नाउन तो ले सकता है, इन्वेस्टिगेशन नाउन तो ले सकता है, लेकिन इन्वेस्टिगेट वर्ब अपने बाद में नो प्रेपोजिशन, यहाँ पे कोई प्रेपोजिशन नहीं है। एक्ट की वर्ब है must be reviewed passive voice में, इंप्लीमेंटेशन की वर्ब है इस, एक्सटेंशंस की वर्ब है हैव प्रोसीडेड, परव्यू का मतलब होता है स्कोप, दायरा, ज्यूरिसडिक्शन, है ना। कह रहा है in 2016 the Supreme Court had also ruled that the armed forces could not be immune from investigation for excesses committed during the discharge of their duties, even in disturbed areas. In effect, circumscribing the conditions in which the immunity is applied. फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक और हमला किया इस एक्ट पे। 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा रूल कर दिया था, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास कर दिया था। रूल करने का मतलब होता है एक डिसीजन देना, एक ऑर्डर पास करना। दैट वो ये की कि हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, जो सुरक्षा बल हैं, ये भी इम्यून नहीं है, ये भी बचे हुए नहीं है जांच से, इन्वेस्टिगेशन से। और किसके लिए? उन एक्सेसेस के लिए, उन जातियों के लिए। एक्सेस मतलब जाति, और कब? वो जाति जो कमिट की गई है डिस्चार्ज के दौरान, निभाने जाने के दौरान उनकी ड्यूटीज़ के, उनके फ़र्ज के। और कहाँ पे? यहाँ तक कि डिस्टर्ब्ड एरियाज़ में, यहाँ तक कि A F S P act के नीचे आने वाले एरियाज़ में भी। कह रहा है एक तरीके से इन इफेक्ट सुप्रीम कोर्ट ने जो रूलिंग दी ना, कह रहा है इन इफेक्ट ये रूलिंग जो थी सरकमस्क्राइब करने वाली थी, उन कंडीशंस को लिमिट करने वाली थी, उन हालातों को जिसमें इम्यूनिटी जो है सुरक्षा बलों की अप्लाई की जा सकती है।
तो 16 में सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला A F S P A के अंदर किसी को गोली वोली मारते हो, इन्वेस्टिगेशन की इम्यूनिटी आर्म फोर्सेस को नहीं है। अगर इन्वेस्टिगेशन बैठनी होगी तो बैठाई जाएगी, ऐसा मत बोलना कि आपको इम्यूनिटी मिली हुई है, है ना। सुप्रीम कोर्ट की वो हैड रूल्ड, फोर्सेस की वो could not be immune from होना मतलब किसी चीज़ से बचे हुए होना, किसी चीज़ का आप पे कोई असर ना होना, है ना। जैसे कोविड की वैक्सीन लगवाई तो अपने कोविड के लिए ऑलमोस्ट इम्यून हो चुके हैं फुल वैक्सीनेशन के बाद। एक्सेस का मतलब होता है जाति, कमिटेड यहाँ पे एडजेक्टिव है, वो जादतियाँ जो कमिट की गई थी during the discharge of their duties. Discharge का मतलब होता है निभाना, फुलफिल करना किसी फ़र्ज को। इन इफेक्ट मतलब एक तरीके से। सरकमस्क्राइबिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन है। जब सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा रूल किया था तब वो सरकमस्क्राइब भी कर रहा था, लिमिट भी कर रहा था, सीमाओं में बांध रहा था उन कंडीशंस को। इम्यूनिटी की वो यहाँ पे इज अप्लाइड पैसिव वॉइस में। पूरी स्ट्रक्चर्स को खोल करके समझा रहा हूँ पोस्टमार्टम करके। बेसिक्स अगर अच्छे हैं आपके तो हर चीज़ आपको समझ में आती होगी, है ना। चलिए लास्ट सेंटेंस अपना, कह रहा these beg the question again, why should the act remain in the statute. कह रहा है ये सब बातें जो हमने ऊपर की है ना, तामझाम, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला, सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई, ये सब बातें बैग करती हैं, भीख मांगती हैं सवाल की। बैग करने का मतलब है किसी चीज़ को रिक्वायर करना। ये सब बातें नेसेसरी बनाती हैं एक सवाल को, क्वेश्चन को, फिर एक बार अगेन। अब वो सवाल क्या है, बड़ा वाला डैश लगा के बता रहा है, एम हाइफन एम डैश। सवाल ये है कि क्या ज़रूरत है, why should the act remain in statute, क्यों इस एक्ट को स्टैट्यूट में रिमेन होना चाहिए। स्टैट्यूट मतलब लॉ बुक्स, हमारे कानून की किताब, और रिमेन का मतलब है बने रहना। सवाल यही है कि इस एक्ट का हमारे कानून की किताब में क्या जगह है। अगेन ये लास्ट वाला जो आप देख रहे हो ये क्वेश्चन वाला क्वेश्चन है, मतलब समझ गए ना, सेंटेंस है इंट्रोगेटिव, वाई से शुरू हो रहा है, हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले रखा गया है, शुड को एक्ट से पहले रखा गया है, फिर आ रही है मेन वर्ब, है ना। जब भी क्वेश्चन वाला सेंटेंस हो, सेंटेंस में इन्वर्जन करना है, हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लाना है। लास्ट में आप क्वेश्चन देख रहे हो, स्टैट्यूट का मतलब होता है कानून की किताब, लेजिस्लेशन या लॉ बुक। चलिए, इंफॉर्मेटिव आर्टिकल है, स्ट्रक्चर्स थोड़ी सी लंबी हैं लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आप इसको जैसे अपने पढ़ रहे हैं ना piece meal, piece by piece, अगर ऐसे पढ़ना आप सीख गए तो मज़ा आएगा ऐसी चीज़ें पढ़ के, कुछ नया भी सीखोगे और अंदर कॉन्फिडेंस भी फील करोगे। क्लासेस में रेगुलर रहो, अगेन बोल रहा हूँ, रेगुलरिटी से बड़ा कोई भी आप अपने ऊपर एहसान नहीं कर सकते हो जब तक आपकी पढ़ाई की बात हो। आ, पांच क्वेश्चन हैं आपके सामने। पहला क्वेश्चन बहुत ईजी है, सीधा सीधा आपसे पूछा है कि तीन स्टेट्स जहाँ पे एक्ट को निकाला गया है या हटाया गया है हल्का फुल्का, इनमें से कौन सी वो स्टेट है जहाँ पे वो एक्ट को नहीं निकाला गया है। तो आप सीधे सीधे वहाँ से पढ़ लोगे, तीन स्टेट्स के नाम है, जिसका नाम ना हो वो आपका आंसर है, ठीक है, देख लेना किसका नाम नहीं है। सेकंड में पूछा है कि इनमें से कौन सी चीज़ सुप्रीम कोर्ट की इन्वेंशन नहीं, जो इंटरवेंशन है इस एक्ट को लेकर के।
अब देखो इसमें हमने किया क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवेंशन तीन बार की थी, एक जीवन रेड्डी कमेटी से, एक हेगड़े कमेटी से, और एक इस रूलिंग को दे करके कि आर्म फोर्सेस भी इस एक्ट से इम्यून नहीं है। देखने में तो ए, बी और सी तीनों ही हमारे आंसर्स हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो मैंने शायद इनके ईयर्स चेंज कर दिए हैं, मैंने शायद इनके ईयर्स चेंज कर दिए हैं। अगर ईयर्स मैच कर जाएं तो वो आपका आंसर बन जाएगा, अगर ईयर्स मैच ना करें, अगर ईयर्स मैच ना करें तो डी आपका आंसर बन जाएगा। आगे बात समझ में? कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन है, अगर ईयर्स मैच कर जाएं सही चीज़ से तो वो आंसर बन जाएगा, अगर किसी का भी ईयर मैच ना कर रहा हो तो डी आपका आंसर बन जाएगा। आंसर डाल रहा हूँ फर्स्ट कमेंट में, वहां से चेक कर लेना हिंट के साथ में, पहले खुद तो कोशिश करो, ठीक है ना, सबसे सबको खुद से कोशिश करनी है, फिर कमेंट्स में आंसर्स को चेक करना है। थर्ड के अंदर आपसे पूछा रोल ओवर, रोल बैक और रोल आउट में क्या फ़र्क होता है। अब आराम से देखो, तीनों का मीनिंग आप ऑलरेडी जानते हो। फोर्थ में आपसे पूछा इंपैक्ट नाम का ये वर्ड चाहे नाउन है चाहे वर्ब है, अपने बाद में इस वक्त पे क्या लेगा, चेक कर लेना इंपैक्ट क्या है यहाँ पे। इंपैक्ट यहाँ पे नाउन फॉर्म में कभी भी नाउन फॉर्म में ऑन लेता है, वर्ब फॉर्म में कुछ भी नहीं लेता। तो चेक करोगे तो आपको पता लग जाएगा यहाँ पे क्या लगाना है, ऑन लगाना है या कुछ भी नहीं लगाना। लास्ट वाले में आपसे पूछा है vociferous cope with stance staunched, staunch कर देना यहाँ पे, स्टॉन्च और सर्कमस्क्राइब्ड, इन चारों में से कौन सा वोकैब वर्ड पांचवें में फिट होगा। मीनिंग निकाल करके सही वोकैब को फिट करना है। कमेंट सेक्शन में आंसर डाल रहा हूँ, फर्स्ट कमेंट में जाकर के वहाँ से चेक कर लेना है ना आंसर्स को। मेरे आंसर से अपने मैच करना, आउट ऑफ फाइव कितने मार्क्स मिले जरूर से बताएं। एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें सेशन को। अपनी ऐप को डाउनलोड कर लें, एसएससी का ऑलरेडी हमने कोर्स लॉन्च कर दिया है, कल ही लॉन्च किया था, फ़ायदा ले सकते हो। कोई भी क्वेरी हो relating to application Android app है ना, तो ये नंबर है, इस पर व्हाट्सअप करें, मेरी टीम आपको रिप्लाई करेगी। Until then signing out.